दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो मेरे हाथ में है ये ICICI Bank का coral credit card का पैकेट। ये कार्ड मुझे प्री अप्रूव ऑफर में मिला है दोस्तों। ये मेरा सेकंड टाइम है जब मुझे कोई कार्ड प्री अप्रूव ऑफर में मिल रहा है। इससे पहले भी HDFC Bank का मनी बैक क्रेडिट कार्ड मुझे प्री अप्रूव ऑफर में मिला था। मैंने उसके बारे में डिटेल वीडियो ऑलरेडी चैनल के ऊपर अपलोड किया था दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले इसका Unboxing करेंगे, उसके बाद मैं आपसे शेयर करूंगा मुझे किस तरह के ट्रांजेक्शन करने के बाद ये प्री अप्रूव ऑफर मिला है और मुझे कार्ड के लिए कितना लिमिट सैंक्शन हुआ है और आप किस तरह के ट्रांजैक्शंस को करके क्रेडिट कार्ड को ले सकते हो, वो भी प्री अप्रूव ऑफर में दोस्तों। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं techy finance यूट्यूब चैनल। चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले इस कार्ड का हम Unboxing करेंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो इस कार्ड का पैकेट सामने से कुछ इस तरह से देखने को मिलता है और पीछे से कुछ इस तरह से। दोस्तों सबसे पहले मैं इस पैकेट को यहाँ से साइड से काट लेता हूँ कैंची से। चलिए मैंने अभी इसको कैंची से काट लिया है। उसके बाद इस पैकेट में सिर्फ एक ही पेज है दोस्तों, जिसमें कार्ड आपका चिपका हुआ आता है। सबसे पहले इसके ऊपर मेरा जो एड्रेस है वो लिखा हुआ है, मैं इसको हाइड कर देता हूँ। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे कार्ड के बारे में कुछ डिटेल्स दिया हुआ है, जैसे कि कार्ड कैसे एक्टिवेट करना है, इसके फीचर्स, कुछ बेनिफिट्स, और पीछे भी सेम इस कार्ड के बारे में डिटेल्स दिया हुआ है। तो अब हम कार्ड को निकालते हैं दोस्तों। दोस्तों ये कार्ड पीछे से कुछ इस तरह से दिखता है और सामने से ये दिखने में कुछ इस तरह का है दोस्तों। तो दोस्तों अब बात करते हैं मुझे ये कार्ड कैसे मिला। दोस्तों ये जो मेरा अकाउंट है ये ICICI Bank का माइंड सेविंग्स अकाउंट है, जो कि एक जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट है। इस अकाउंट को लॉन्च करने के बाद ICICI Bank ने कुछ टाइम के लिए इस अकाउंट को ऑफ कर दिया था, यानी कि आप इस अकाउंट को ओपन नहीं कर पा रहे थे। उसके बाद ICICI Bank ने मई 2021 को इस अकाउंट को फिर से रीलॉन्च किया था, जिसका वीडियो मैंने सबसे पहले यूट्यूब के ऊपर अपलोड किया था दोस्तों। दोस्तों उस वीडियो को अपलोड करने के बाद मैंने इस अकाउंट को ऑनलाइन ओपन किया। इस अकाउंट को ओपन करने के बाद ज्यादातर केसों में मैं इस अकाउंट में बैलेंस मेंटेन बिल्कुल भी नहीं करता था। जैसे कि ये एक जीरो बैलेंस अकाउंट है, तो कभी ऐसा भी हुआ है कि मेरे अकाउंट में सत्रह रुपए, तीन सौ रुपए, पांच सौ रुपए ऐसे करके बैलेंस रहता था दोस्तों। इस अकाउंट को मैंने बस ऐसे ही रख दिया था कि मैं इस अकाउंट को यूज नहीं करूंगा और मुझे इस अकाउंट से कोई प्री अप्रूव ऑफर या फिर मुझे ICICI Bank के जो कार्ड्स आते हैं अमेज़न पे कार्ड को छोड़ के किसी भी कार्ड में मुझे ICICI Bank का कोई भी इंटरेस्ट नहीं था दोस्तों। ट्रांजैक्शंस मैं इस अकाउंट में प्री अप्रूव ऑफर के लिए नहीं करता था, बस अकाउंट ऐसे ही पड़ा रहता था। उसके बाद जब 2021 से मेरा इस अकाउंट ऐसे ही पड़ा हुआ था, कभी कभार इस अकाउंट में यूपीआई ट्रांजैक्शंस हुआ है। जैसे कि कोई अगर मेरे को पैसा भेजता था तो मैं बोलता था कि इस अकाउंट में आप भेज दो, बस ऐसे ही कुछ क्रेडिट ट्रांजैक्शंस इस अकाउंट में होता था दोस्तों। और इस अकाउंट में कभी कभी मैंने बैंक के ब्रांच में जाके कैश डिपॉजिट किया है। उसके बाद तुरंत यूपीआई करके या फिर फोन पे से या फिर डायरेक्टली मनी ट्रांसफर करके एनईएफटी करके मैंने इस पैसे को दूसरे मेरे बैंक अकाउंट में शिफ्ट कर दिया था। ज्यादातर केसों में इस अकाउंट में बैलेंस मेंटेन नहीं होता था। और रिसेंटली कुछ दिन पहले जब मैं मेरा अकाउंट जब मैंने ICICI Bank के मोबाइल ऐप में लॉगिन किया बहुत दिनों के बाद, तब मुझे यहाँ पे प्री अप्रूव ऑफर शो हुआ था दोस्तों। लेकिन फर्स्ट टाइम मैंने यहाँ पे अप्लाई नहीं किया था। उसके कुछ दिन बाद मुझे ICICI Bank की तरफ से एक कॉल आता है उनके टोल फ्री नंबर से, उनके हेड ऑफिस से शायद वो कॉल था। उन्होंने मेरे को नोटिफाई किया कि सर आपको क्रेडिट कार्ड मिला है प्री अप्रूव, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद मैंने मेरे ICICI Bank के आई मोबाइल का एप्लीकेशन लॉग इन किया था। इस स्क्रीनशॉट में यहाँ पे मेरे को कार्ड दिखा रहा है दोस्तों। दोस्तों मैंने इसका वीडियो भी रिकॉर्डिंग किया था, लेकिन किसी कारणों से उस वीडियो का जो फाइल था वो करप्ट हो गया, इसलिए मैं वीडियो आपको शो नहीं कर पा रहा। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ एक दो स्टेप्स कंप्लीट करने के बाद ही मुझे कार्ड दिख गया था। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे डायरेक्टली मेरा कार्ड नंबर सी भी सब कुछ शो कर रहा है दोस्तों। मैंने सिक्योरिटी रीजंस के तहत हाइड कर दिया है। उसके कुछ ही टाइम के बाद मुझे यहाँ पे मैसेज आता है कि ये कार्ड मेरे कस्टमर आईडी के साथ लिंक हो चुका है। दोस्तों मैंने जैसे आपको सारे डिटेल्स में बता दिया कि मैं कैसे कैसे इस अकाउंट में ट्रांजेक्शन करता था। दोस्तों अगर आपके पास जीरो बैलेंस अकाउंट है और आप अकाउंट में ट्रांजेक्शन नहीं भी करोगे और आपके पास अदर्स बैंक का क्रेडिट कार्ड रहेगा, तब आपको ज्यादातर केसों में बैंक इस तरह से प्री अप्रूव ऑफर प्रोवाइड कर सकता है। लेकिन ये थोड़ा बहुत आपके लक के ऊपर भी डिपेंड करेगा दोस्तों। जैसे कि इससे पहले भी मेरे पास टोटल फाइव एक्टिव क्रेडिट कार्ड थे, तीन था एक्सिस बैंक का, एक था एसबीआई का और एक था एचडीएफसी का प्री अप्रूव वाला क्रेडिट कार्ड, जिसका वीडियो मैंने पहले ही बनाया था दोस्तों। तो दोस्तों मैंने जैसे कि आपको सारे डिटेल्स में बता दिया कि मैं इस अकाउंट में कैसे कैसे ट्रांजेक्शन करता था, मैं क्या क्या मेंटेन करता था या फिर मैं किस तरह से इस अकाउंट को यूज करता था। और हाँ दोस्तों, इस अकाउंट के साथ जो माइंड डेबिट कार्ड भी आता है उस कार्ड को भी मैंने बिल्कुल भी यूज नहीं किया, क्योंकि वो डेबिट कार्ड कुछ भी फायदे का नहीं है। उस पर अगर आप स्पेंड भी करोगे तब भी आपको रिवॉर्ड पॉइंट ठीक से नहीं मिलेगा, तो उसमें मेरे को फायदा नहीं दिखता था, मैं इसलिए यूज नहीं करता था। और ये जो मेरा ICICI Bank का क्रेडिट कार्ड है, इस क्रेडिट कार्ड को मैंने सिर्फ और सिर्फ लिया है अमेज़न पे कार्ड को लेने के लिए। उसके बारे में डिटेल में वीडियो चैनल को बहुत जल्द आ जाएगा दोस्तों। दोस्तों अगर आपको प्री अप्रूव ऑफर चाहिए तो आप आपके बैंक में बैलेंस मेंटेन नहीं भी करोगे या फिर अगर आपके पास जीरो बैलेंस मेंटेनेंस अकाउंट है और उसमें अगर आप बैलेंस मेंटेन नहीं करोगे तब भी चलेगा, आपको थोड़ा बहुत क्वालिटी ट्रांजैक्शन करना होगा। जैसे कि दोस्तों मैं जो पैसे इस अकाउंट से रिसीव हुआ था सारे का जो यूपीआई ट्रांजैक्शन था वो अलग अलग था, यानी कि एक आदमी से मैंने बस एक ही बार पेमेंट लिया है, दूसरे बार दूसरे किसी को मैं पेमेंट करने के लिए बोलता था दोस्तों, क्योंकि सेम अगर यूपीआई आईडी से आप बार बार पेमेंट करोगे तो प्री अप्रूव ऑफर बैंक ज्यादातर केसों में उसमें नहीं देता। लेकिन अगर अलग अलग लोग एक ही अकाउंट में यूपीआई ट्रांजैक्शन या फिर आईएमपीएस या फिर एनईएफटी ट्रांजैक्शन करके पैसा डालेंगे, वो चाहे कुछ भी अमाउंट हो, एक सौ रुपए, दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए, मेरा भी ऐसे ही आता था, तो उसमें बैंक ज्यादातर केसों में आपको प्री अप्रूव ऑफर प्रोवाइड करता है दोस्तों। दोस्तों मैंने इस वीडियो में जो सारा डिटेल्स बताई ये सब कुछ मेरे एक्सपीरियंस के तहत और मेरे साथ हुआ है, इसलिए मैंने आपसे शेयर किया। दोस्तों इसका कोई गारंटी नहीं है कि ये सब कुछ आपके साथ भी सेम होगा, हो सकता है सिचुएशन आपके साथ अलग हो, आपको कार्ड मिले लेकिन अलग किसी भी तरीके से। दोस्तों दोस्तों मैंने आपको जैसे ये डिटेल्स शेयर किया है, आप थोड़ा बहुत चाहो तो इस मेथड को भी फॉलो करके क्रेडिट कार्ड ले सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, नीचे कमेंट्स में बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आपका कोई भी क्वेरीज या फिर सजेशन है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर इस चैनल से रिलेटेड या फिर फाइनेंस टॉपिक से रिलेटेड तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। और इसी तरह के finance related quality videos Hindi में देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।